हेलो एवरीवन, आज के इस क्विक रिवीजन सीरीज में हम रिवाइज करने जा रहे हैं एग्रोनॉमिकल क्रॉप में CEREAL CROPS को। बहुत ही शॉर्ट एंड समराइज्ड फॉर्मेट में रिवाइज करने की जरूरत है इस समय पर। तो मैंने कुछ बड़े ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जॉट डाउन कर दिए हैं और आप डेफिनेटली इन पॉइंट्स को एक बार रिवाइज करके जरूर जाएं एग्जाम से पहले। इनफैक्ट ये जो मैं सेशन ले रही हूँ ये काफी इजी हो जाएगा आप सभी के लास्ट मिनट रिविजन के लिए। So never ever miss this kind of a session. शुरुआत करेंगे आज के सेशन में CEREAL क्रॉप से। ध्यान रखना, मैं जितने भी क्रॉप्स को डिस्कस करूंगी all will be cereal crop. शुरुआत करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट CEREAL क्रॉप के साथ जो कि है राइस। हालांकि राइस को मैंने काफी डिटेल में ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों बैचेस में डिस्कस किया है, बट लास्ट मोमेंट में इतना कुछ जब पढ़ना होता है तो ऑब्वियस सी बात है आपको अगर समरी मिल जाए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का तो वो आपके लिए बहुत ही अच्छा हो जाएगा। सो, इसी के साथ शुरुआत करेंगे सबसे पहले CEREAL क्रॉप के साथ, and that is rice. Rice की अगर हम बात करें तो राइस का सबसे पहले जान लेते हैं ओरिजिन क्या है। तो ओरिजिन आप सभी को नजर आ रहा होगा South East Asia. Chromosome number क्योंकि मैक्सिमम बच्चे जानते हैं तो I am sure ये एग्जाम में पूछा भी नहीं जाएगा। हाँ, एक चीज हमेशा याद रखना, because genetics से रिलेट करके एक सवाल डेफिनेटली क्रोमोसोम नंबर पर पूछा जा सकता है, वो है नंबर ऑफ लिंकेज ग्रुप का कैलकुलेशन। तो याद रखना नंबर ऑफ लिंकेज ग्रुप किसी भी क्रॉप के लिए पूछा जाए that will always be equal to haploid chromosome number. यानी राइस का मान लो लिंकेज ग्रुप का संख्या पूछ दिया जाए तो that will become 12। इसीलिए क्रोमोसोम नंबर भी कुछ इंपॉर्टेंट क्रॉप्स का आप सभी को याद होना चाहिए। चलिए जहां तक बात करते हैं राइस के ओरिजिन की, जो कि मैंने डिस्कस कर दिया, it is South East Asia. Rice में अगर हम कल्टीवेटेड स्पीशीज ऑफ राइस की बात करें, कल्टीवेटेड स्पीशीज, तो राइस में हमारे पास दो कल्टीवेटेड स्पीशीज हैं, एक जिसको हम कहते हैं ओराइजा सेटाइवा और दूसरा है Oryza glaberrima. Oryza glaberrima. Oryza sativa which is Asian rice. कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं लिख नहीं रही हूं जस्ट टू सेव टाइम, अगर आपको लगता है आप बिल्कुल लिख सकते हो। और ओराइजा ग्लैबेरिमा जो है this is African rice. So total number of cultivated species rice में कितने हो गए, दो। और फिर इसी ओराइजा सटाइवा को आप आगे चल करके तीन कैटेगरीज में बांट देते हो। सबसे पहले का नाम है जैपोनिका, दूसरा है जवानिका और लास्ट है बेटा इंडिका। वैसे तो ये सब बहुत पुराने क्वेश्चंस हुए, मैं उम्मीद करती हूँ कि शायद इस तरह का सवाल आपको देखने को मिल जाएगा कि भाई कितने कल्टीवेटेड स्पीशीज हैं या अफ्रीकन राइस का साइंटिफिक नेम क्या है। इस तरह के बेसिक सवाल पूछे जाते हैं व्यापम में। ये कोई CET या AFO या पब्लिक सर्विस कमीशन का ADA SADO का एग्जाम नहीं है जिसमें बहुत हाई लेवल जाता है पेपर का। हाँ, बेसिक सवाल बिल्कुल पूछे जाते हैं, उसकी तैयारी हम कर रहे हैं। चलिए इसके बाद हम आ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, जो कि है इन्फ्लोरेसेंस ऑफ राइस, जिसे हम क्या कह देते हैं, panicle. Fruit of rice is known as what? Caryopsis. In fact तुम जितने भी सीरियल्स पढ़ोगे वहां पर फ्रूट को हम कैरियोप्सिस ही कहते हैं। ये केवल राइस के लिए ही नहीं है, इनफैक्ट गेहूं में भी आप कैरियोप्सिस नाम से ही जानते हो। Next coming to optimum pH for growing of rice. Soil का ऑप्टिमम पीएच बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जरूर याद रखना, चार से छह, फोर टू सिक्स, यानी कि एसिडिक पीएच पर आसानी से राइस को ग्रो किया जा सकता है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं test weight of basmati. Basmati जो कि राइस का एरोमेटिक फॉर्म होता है जिसमें खुशबू भी होती है, that is known as basmati. और बासमती का टेस्ट वेट कितना होता है, इक्कीस ग्राम। अब एक बहुत कॉमन सवाल है जो एग्जाम्स में पूछा जाता है कि ये जो बासमती राइस है उसमें एक अलग सी खुशबू होती है, खुशबू का रीजन क्या है? तो क्योंकि ये पिछले बार REO 2017 में पूछा गया था इसलिए चांसेस बहुत कम है कि दोबारा रिपीट होगा, लेकिन अगर आपको लगता है आप लिख लें, it is two acetyl one pyrroline. ये वो केमिकल है जिसकी वजह से बासमती में एक अलग सा स्मेल देखने को मिलता है। अदरवाइज सवालों के रिपीट होने के चांसेस कम है, अगर हो जाता है तो भैया हमारी किस्मत अच्छी। Next coming to bio fertiliser जो आप राइस में यूज करते हो बहुत इंपॉर्टेंट है, it is azolla. और एजोला क्या है? तो azolla is a fern, fern जो कि प्लांट किंगडम का ही सदस्य होता है, याद रखना, it is a member of plant kingdom only. Fern जिसे हम टेरिडोफाइटा भी कहते हैं, ये मैंने डिस्कस भी किया है प्लांट ब्रीडिंग में, जहां पर आपको क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स पढ़ना था REO के सिलेबस में, मैंने ये पूरी चीज डिस्कस कर रखी है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं अनदर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, एकायोची, जो कि राइस में होने वाला एक डिसऑर्डर है। और ये जो डिसऑर्डर है ये राइस में H2S gas के टॉक्सिसिटी से होता है, इसीलिए मैंने ऊपर वाला एरो बनाया है, उसके कंसंट्रेशन के बढ़ जाने की वजह से होता है। नेक्स्ट जीएचजी यानी कि ग्रीन हाउस गैस, मेट्रोलॉजी का कंफर्म सवाल, वो कौन सा ग्रीन हाउस गैस है जो राइस के फील्ड से एमिट होता है? आप सभी को आंसर पता है, आंसर इज मीथेन।
Next point, Khaira. Khaira disorder तो भैया राइस का एकदम पेटेंट सवाल बन चुका है व्यापम के एग्जामिनेशंस का। हो सकता है तुमको भी देखने को मिले, अभी पिछला एग्जाम प्रबंधक उपार्जन में भी ये सवाल आया था। तो खैरा जो प्रॉब्लम है सभी को पता है कि जिंक की कमी से होता है, और इस प्रॉब्लम को सबसे पहली बार रिपोर्ट किन्होंने किया था, तो ही वाज वाई एल नेने। किन्होंने किया था बेटा? वाई एल नेने ने। नेक्स्ट हम आ जाते हैं राइस में आयरन के टॉक्सिसिटी से एक प्रॉब्लम होता है जिसे हम कहते हैं ब्राउनिंग। आयरन की टॉक्सिसिटी से कौन सा प्रॉब्लम हुआ? ब्राउनिंग। और आप सभी को मुझे कमेंट करके बताना है कि राइस में आयरन के डेफिशिएंसी से कौन सी प्रॉब्लम होती है, आयरन की डेफिशिएंसी से कौन सी प्रॉब्लम होती है। आयरन की टॉक्सिसिटी से तो मैंने बता दिया ब्राउनिंग का प्रॉब्लम होता है। Next, rice C three plant है, सी थ्री के अलावा ये एक मोनोकॉट प्लांट है, ये भी पता होना चाहिए। राइस की फैमिली क्या है? Poaceae. Next, test weight of rice, basmati का test weight 21 gram, normal rice varieties का जो टेस्ट वेट है that is 25 grams. Next point पर आ जाते हैं बिकॉज हमारे सॉइल साइंस आरईओ के सिलेबस में एक टॉपिक है factors affecting fertiliser use efficiency. तो राइस में जो नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी होता है, एनयूई यानी कि नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी, वो केवल 30 से 40% है बेटा। मतलब ओनली 30 टू 40% नाइट्रोजीनस फर्टिलाइजर जो आप डालते हो वो यूज हो पाता है, बाकी पूरा वेस्ट चला जा रहा है। This is very important. और साथ ही साथ यहीं पर एक पॉइंट डिस्कस करना बेहद जरूरी है कि राइस जो है वो एक ऐसा क्रॉप है जो कि नाइट्रोजन को अमोनियाकल फॉर्म में भी ले सकता है। Another very important point. Next, rice में लगने वाला मोनोफेगस इंसेक्ट कौन सा है जो कि राइस के अलावा किसी भी दूसरे क्रॉप को पलट कर के भी नहीं देखेगा, बड़ा ही वफादार होता है। मोनोफेगस पेस्ट ऑफ राइस, तो आंसर होगा YSB, yellow stem borer, scientific name Scirpophaga incertulas. Order क्या है? लेपिडोप्टेरा। तो एंटो भी रिवाइज हो जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, आईजीकेवी रिलीज वैरायटीज। डेफिनेटली इस बार भी तुमको अभी 4 फरवरी के एग्जाम में एक ना एक सवाल आईजीकेवी रिलीज वैरायटी से पूछा जाएगा, मैंने डिस्कस किया है और मैं पूरी कोशिश करूंगी कि अभी ये जो रिवीजन सीरीज मैं ले रही हूँ यूट्यूब पर, एक बार और इंपॉर्टेंट वैरायटीज को मैं रिवाइज करवा दूं। तो आईजीकेवी रिलीज वैरायटीज की अगर हम बात करते हैं तो एक वैरायटी श्यामला, उपार्जन में पूछा भी, पर्पल कलर की राइस की वैरायटी है ये, हो सकता है आपको देखने को मिल जाए और नहीं भी देखने को मिल सकता है। चलिए आगे, भारत की पहली जिंक रिच वैरायटी जो है उसका नाम है C G Z R one Chhattisgarh zinc rice one. जब आप किसी पर्टिकुलर क्रॉप में किसी न्यूट्रिएंट की मात्रा को बढ़ाते हो तो इस प्रोसेस को बायोफोर्टिफिकेशन कहते हैं और C G Z R one भी बायोफोर्टिफाइड वैरायटी का एक बेहद बेहद अच्छा एग्जाम्पल हो जाता है। चलिए coming to next point, state's first sugar balanced rice variety, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो कि हमारे छत्तीसगढ़ से रिलीज वो कौन सी पहली वैरायटी है जो डायबिटिक फ्रेंडली है, जो कि मधुमेह रोग से भी परेशान जो भी लोग हैं वो भी आसानी से इस धान की वैरायटी को खा सकते हैं। तो आंसर जाएगा छत्तीसगढ़ मधुराज 55। पिछली बार आरईओ 2017 में इसी वैरायटी को पूछा गया था कि बताइए इनमें से वो कौन सी वैरायटी है राइस की जिसका ग्लाइसीमिक इंडेक्स बहुत कम होता है। जितना कम होगा ग्लाइसीमिक इंडेक्स उतना बेहतरीन हो जाएगा वो डायबिटिक पेशेंट्स के लिए। तो आंसर फिर से छत्तीसगढ़ मधुराज 55 ही जाएगा। नेक्स्ट हम आ जाते हैं पहली हाइब्रिड वैरायटी फ्रॉम IGKV, पहली हाइब्रिड वैरायटी तो इंदिरा सोना। इसके बाद हम आ जाते हैं सीड रेट्स ऑफ राइस में, बिकॉज अभी हाल में जो एडीए का पेपर हुआ था छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा कंडक्टेड, उसमें कई सारे सवाल सीड रेट से भी पूछे गए। हालांकि व्यापम ना जनरली सीड रेट से सवाल नहीं पूछता है, लेकिन कुछ गारंटी भी तो नहीं है, अगर पूछ ही देगा तो क्या करेंगे। तो कम से कम राइस और वीट के सीड रेट्स तो मैं पढ़ा ही दूंगी आपको। राइस में अगर आप ब्रॉडकास्टिंग कर रहे हो तो 100 केजीज पर हेक्टेयर, ड्रिलिंग कर रहे हैं तो 60 केजीज पर हेक्टेयर, अगर आप हाइब्रिड राइस यूज कर रहे हो तो 15 केजी पर हेक्टेयर। डेपॉग मेथड की मदद से अगर आप राइस की प्लांटिंग कर रहे हो देन 1.5 से 3 केजी पर मीटर स्क्वायर है ना, ये याद रखना, that is not hectare. Now diseases of rice, blast fungal disease है, पायरिकुलारिया ओराइजे नाम के फंगस से होता है। पायरिकुलारिया ओराइजे का सेक्सुअल स्टेज है Magnaporthe. Coming to the next disease BLB, bacterial leaf blight. नाम खुद चिल्ला चिल्ला के बता रहा है भाई कि मैं बैक्टीरिया से होता हूं। कौन से बैक्टीरिया से होता हूं? ज़ैंथोमोनास। साथ ही साथ आप एक पॉइंट और लिख सकते हो कि बीएलबी जो डिजीज है इसे किलर डिजीज ऑफ राइस भी बोला जाता है। किलर डिजीज ऑफ राइस बहुत ही बढ़िया तरीके से शॉर्ट में तुम्हारा सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट रिवाइज हो जा रहा है और इससे ज्यादा क्या ही चाहिए। इतना भर भर के लिखा हुआ नोट्स आदमी लास्ट मिनट में रिवाइज कर सकता है, लेकिन कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए बेहतर है शॉर्ट में रिवाइज कर लिया जाए।
तो याद रखना किलर डिजीज भी कहा जाता है। इसके अलावा एक और डिजीज है brown leaf spot, Helminthosporium oryzae, और ये जो ब्राउन लीफ स्पॉट है ये बंगाल फमीन का कारण बना था। It was a reason of Bengal famine. साथ ही साथ राइस में टुंगरो वायरस का भी अटैक होता है, ये भी याद होना चाहिए। Tungro virus, it's a virus which attacks rice. उम्मीद करती हूँ कि राइस से जुड़े हुए सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो आप सभी को समझ में आ गए हैं और इस सेशन के बाद आपके लिए चीजों को रिवाइज करना इजी भी हो जाएगा। नेक्स्ट CEREAL CROP पर आते हैं बेटा, and that is wheat. Wheat जिसको किंग ऑफ सीरियल बोला जाता है, एक बार पढ़ लेने में क्या ही बुराई है। टेस्ट वेट जो होता है वीट का दैट इज 40 ग्राम्स। और अभी जो ट्रेंडिंग सवाल बना हुआ है वीट से, ठीक है ना, कोई भी एग्रीकल्चर एग्जाम में, पता नहीं क्यों आजकल बड़ा ट्रेंड में है ये सवाल, हो सकता है व्यापम में देखने को मिल जाए। कौन कौन से ध्यान से सुनोगे। मिमिक्री वीड, इसमें भी मैंने गलत लिख दिया है, चलो इसको जरा सुधार दिया जाए, कोई दिक्कत नहीं है। मिमिक्री वीड अगर पूछा जाए वीट का, तब आंसर जाएगा बेटा फैलरिस, फैलरिस माइनर। लेकिन अगर आपको पूछा जाए पेपर में ऑब्जेक्शनेबल वीड, उसको जरा करेक्ट कर लेंगे, मैं इधर लिख रही हूं ऑब्जेक्शनेबल वीड गेहूँ का, तो आंसर जाएगा कन्वल्व्यूलस, कन्वल्व्यूलस, ये ध्यान रखना। जी हाँ, मिमिक्री वीड और ऑब्जेक्शनेबल वीड में डिफरेंस होता है। ऑब्जेक्शनेबल वीड ऐसे वीड्स होते हैं जिनका बीज, जिनका सीड क्रॉप के सीड के जैसा दिखता है, तो याद रखना गलती हो जाती है। मिमिक्री वीड फैलरिस है, ऑब्जेक्शनेबल वीड कन्वल्व्यूलस है। और लोकल नेम्स पढ़ने की जरूरत नहीं है वीड्स के, आपको लोकल नेम कभी नहीं देगा, हिरनखुरी, हजार दाना ऐसे नहीं देता है पेपर में सवाल। चलिए तो ये करेक्शन कर लेंगे बेटा, छोटा सा एक करेक्शन किया मैंने। इनफ्लोरेसेंस राइस का हमने पढ़ा पैनिकल, और वीट का क्या है बेटा स्पाइक। प्रोटीन जो पाया जाता है वीट में इसका नाम है ग्लूटेन। एक बड़ा ही पेटेंट सवाल बना हुआ है, हमेशा पूछा जाता है, इनफैक्ट पिछली बार भी पूछा गया था कि वीट में क्रिटिकल स्टेज ऑफ इरिगेशन या कहो most critical stage of irrigation जो होता है वो है CRI, crown root initiation stage, जो कि कितने दिनों बाद आता है, तो 21 दिनों बाद आता है। वीट भी राइस की तरह एक सी थ्री प्लांट ही होता है। इसके बाद ये जो मैं टॉपिक पढ़ा रही हूं, क्योंकि व्यापम में आज से पहले ये क्लासिफिकेशन वीट का नहीं पूछा गया है, इसीलिए कोई भरोसा नहीं है कि शायद आपको इस बार ये सवाल देखने को मिल जाए। तो चलिए जल्दी से मैं आपको पढ़ा देती हूँ क्लासिफिकेशन ऑफ वीट। सबसे पहला वीट डुरम वीट, तुम्हें याद होना चाहिए कि डुरम वीट को ही हम मैकरोनी वीट बोलते हैं। साइंटिफिक नेम क्या है? Triticum durum.
Next, emmer wheat Triticum dicoccum. Indian dwarf wheat किसे कहते हैं? Triticum sphaerococcum, Triticum sphaerococcum. Origin rice का था साउथ ईस्ट एशिया, और व्हीट के केस में ओरिजिन क्या है? South west Asia. Wheat की मदद से दुनिया का पहला मैन मेड सीरियल तैयार किया गया था जिसका नाम है ट्रिटिकेल। ट्रिटिकेल कैसे बनाया गया? By crossing wheat into rye. और ध्यान रखना कि ट्रिटिकेल को बनाने वाले साइंटिस्ट कौन थे? तो ही वॉज रिम्पाउ। ट्रिटिकेल को किन्होंने बनाया? रिम्पाउ ने बनाया था। बायो फर्टिलाइजर फॉर वीट, ठीक है ना, कौन सा बायो फर्टिलाइजर आपने राइस में यूज किया? एजोला। यहाँ कौन सा यूज कर रहे हो? एजोटोबैक्टर। और एजोटोबैक्टर तो खुद ही बता दिया कि वो क्या है बेटा, वो बैक्टीरिया है। Next, multi line varieties have been developed in wheat. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वीट में एक special category of varieties develop की गई जिसको हम कहते हैं मल्टी लाइन वैरायटी। आप बस ऐसा याद रखो क्योंकि अभी मैं इतना ज्यादा कुछ बोलना नहीं चाहती हूँ जो कि आपको कॉम्प्लिकेट कर दे उल्टा। तो सिंपल लैंग्वेज में multi line disease resistant varieties होती हैं, दैट्स इट। और मल्टी लाइन वैरायटीज जो कि वीट में डेवलप की गई हैं, एक है M L K S multi line Kalyan Sona और दूसरा है K S M L Kalyan Sona multi line. ये दो मल्टी लाइन वैरायटीज के सीरीज हैं गेहूँ के केस में। चलिए इसके बाद हम आ जाते हैं नेक्स्ट क्रॉप पर। CEREAL CROPS पढ़ रहे हैं अभी इस सेशन में, पूरे CEREAL CROPS में कवर करके दे रही हूँ आपको रिवाइज करवा के। बार्ले, बार्ले की फैमिली पोएसी, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा, I am sure आप सभी को पता भी है। बार्ले के आटे में ग्लूटेन जैसी कोई चीज नहीं होती है, जबकि गेहूँ में यही प्रोटीन था gluten. Next, two rowed barley Hordeum distichon कहलाता है। Photograph I will show it to you. बाकी अभी समय कम है तो फोटोग्राफ देखने पर मत जाइए कि टू रोड कैसा दिखता है, सिक्स रोड कैसा दिखता है, just memorise this. Six rowed barley की अगर हम बात करें तो साइंटिफिक नेम है हार्डियम वल्गैरे। साथ ही साथ ये जरूर याद रखना कि बार्ले में एक बीमारी होती है जिसका नाम है मौल्या। और अच्छी याद आया मुझे कि मौल्या केवल बार्ले में नहीं बल्कि वीट की भी बीमारी है। और ये जो मौल्या डिजीज है ये एक नीमाटोड से होता है, नीमाटोड से, और इस निमाटोड का नाम है Heterodera. Monilia is a nematodal disease of barley and wheat. Nematodes तुम्हारे सिलेबस में है भाई, तो याद रखना इसको, ठीक है ना। और ये किस निमाटोड से होता है? हेटेरोडेरा। आगे राज किरण बार्ले की वैरायटी है which is resistant to Monilia. और साथ ही साथ एक और वैरायटी याद रख लो, क्लिपर। इसके अलावा और भी वैरायटीज हैं बार्ले में जैसे कि आजाद, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो वैरायटी है that is Raj Kiran, which is resistant to Monilia disease. और ये किसकी वैरायटी है? बार्ले की। अच्छा, इसी से मुझे ये भी याद आया कि आप राइस की, राइस की कुछ निमाटोडल डिजीजेस हैं वो भी लिख लें फटाफट, जैसे कि उफरा राइस की निमाटोडल डिजीज है। उफरा के अलावा राइस में एक और निमाटोडल डिजीज होता है व्हाइट टिप। तीसरा निमाटोडल डिजीज जो राइस में होता है दैट इज मॉन्टेक्स। बस दिमाग में ये सब होना चाहिए बिकॉज राइस बहुत इंपॉर्टेंट क्रॉप है। मतलब इससे पाँच सवाल भी अगर आ जाएँ तो कुछ सरप्राइजिंग नहीं होगा, राइस है ही ऐसा क्रॉप, याद रखना। अगर आप चाहें तो साइड में नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट काफी इंपॉर्टेंट क्रॉप पर आ जाते हैं, दैट इज मेज। मेज का chromosome number is twenty, number of linkage group हो जाएगा दस। ओरिजिन की बात करें तो Central America. King of cereal हमने गेहूँ को कहा, मेज क्या है? क्वीन ऑफ सीरियल्स। मेज का जो येलो कलर होता है वो एक पिगमेंट की वजह से होता है जिसका नाम है क्रिप्टोजैंथिन। और साथ ही साथ पपाया, पपीते में तो पीला कलर होता है ना भाई, पपीते का जो पीला कलर है वो आता है कैरिकाजैंथिन से। किससे आता है? कैरिकाजैंथिन नाम के पिगमेंट से। तो दोनों में कंफ्यूजन नहीं रखेंगे। नेक्स्ट, मेज जो होता है it is a cross pollinated crop. Maize में प्रोटोएंड्री होती है, यानी मेल फ्लावर जो है वो पहले मैच्योर कर जाता है। मेज एक मोनोएशियस प्लांट होता है, एक प्लांट में मेल फ्लावर फीमेल फ्लावर दो अलग-अलग पोजीशंस पर प्रेजेंट होंगे। मेल इनफ्लोरेसेंस को मक्के में टैसल बोला जाता है और फीमेल इनफ्लोरेसेंस को सिल्क बोला जाता है। नेक्स्ट, मक्के में कुछ वैरायटीज हैं जैसे कि QPM varieties, quality protein maize varieties. ये ऐसी वैरायटीज हैं जो कि लाइसिन और ट्रिप्टोफैन अमीनो एसिड में रिच होती हैं। HQPM varieties high quality protein maize varieties, HOM varieties high oil maize varieties. कैसे पढ़ के जाना है? बहुत बार एग्जाम में सवाल ऐसे भी आ जाता है कि क्यूपीएम किस क्रॉप्स रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, मेज, एचओएम किस क्रॉप्स रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, मेज। तो इस तरह के सवालों को बनाने के लिए ये चीज आपको याद होनी चाहिए। नेक्स्ट, एक बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है मक्के में। मक्के में सब भूल जाओ, प्रोटोएंड्री कभी मत भूलना, मक्के में कभी भी मोनोएशियस मत भूलना, मक्के में पॉलिनेशन करने में हवा हेल्प करता है इसलिए मक्का एनीमोफिलस क्रॉप होता है, कभी मत भूलना। और एक और चीज जो कभी नहीं भूलने की वो ये है मक्के का classification. This is very important, याद रखना, ये काफी इंपॉर्टेंट है मक्के का क्लासिफिकेशन। डेंट कॉर्न पूरा नाम होगा जिया मेज।
मक्के का I mean scientific name Zea mays है। डेंट कॉर्न में तीसरे नाम में जुड़ जाएगा इंडेंटाटा। डेंट, देखो डेंट कॉर्न नाम में भी डेंट वर्ड आ रहा है। Flint corn indurata, sweet corn शक्कर से बना शुगर, तो स्वीट कॉर्न यानी कि शक्कराटा। दिमाग लगाओगे ना तो याद रह जाएगा। फ्लोर कॉर्न अमाइलेसिया, सबसे ज्यादा जो पूछा जाता है popcorn everta, waxy corn serotina, pod corn tunicata, और मक्के की फॉडर पर्पस की जो वैरायटी है दैट इज अफ्रीकन टॉल, ये इंपॉर्टेंट है याद रखना। मक्के में एक प्रॉब्लम होता है व्हाइट बड, जो कि जिंक की कमी से होता है। अरे कितना ही पूछेगा सोचो ना, खैरा बार बार हो सकता है इस बार प्यार आ जाए मक्के पर और मक्के से ये सवाल आ जाए, तो ध्यान रखना व्हाइट बड जिंक की कमी से होता है। नेक्स्ट बाजरा। बाजरा पर गाना तो बहुत सारा बना है बट बाजरा पर अभी तक सवाल नहीं आया है व्यापम में, इसलिए पढ़ना जरूरी है। बाजरा जो कि एक सी फोर प्लांट है, ये तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है, एक ना एक सवाल तो आता ही है, कौन सा सी थ्री कौन सा सी फोर। नेक्स्ट, क्योंकि एमपीआरईओ में ये सवाल पूछा जा चुका था कि ट्रांसप्लांटेड बाजरा का सीड रेट कितना रखा जाता है, तो दो, दो केजी पर हेक्टेयर, और अगर आप डायरेक्ट सोइंग कर रहे हैं तो तीन से चार के आसपास। ग्रीन ईयर बड़ा फेमस बीमारी है भाई बाजरा का, ग्रीन ईयर डिजीज को ही डाउनी मिल्ड्यू डिजीज भी बोलते हैं। फंगस से होता है, फंगस का नाम लिख लोगे स्क्लेरोस्पोरा। और ध्यान रखना व्यापम में ना सवाल ऐसा भी आ जाता है कि ग्रीन ईयर किसकी बीमारी है, ग्रीन ईयर को और किस नाम से जानते हैं, किससे होता है, फंगस से, फंगस का साइंटिफिक नाम क्या है, स्क्लेरोस्पोरा। दूसरी एक बहुत फेमस बीमारी है अर्गट, अर्गट भी फंगल डिजीज है, किससे होता है, किस फंगस से होता है, क्लाविसेप्स, क्लाविसेप्स। मक्के में प्रोटोएंड्री, बाजरा में प्रोटोगाइनी, फीमेल फ्लावर पहले मैच्योर कर जाएगा in comparison to the male flower. पहली हाइब्रिड जो मक्के आई मीन बाजरा में बनाई गई that was H B one, किस ईयर में, उन्नीस सौ पैंसठ, H B one, H B one hybrid bajra one. और ये वैरायटी कहाँ से रिलीज हुई थी, तो पाउ, पाउ यानी कि पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना, ये भी याद होना चाहिए। नेक्स्ट बाजरा के बाद हम आ जाते हैं बाजरा की वैरायटी पर, विच इज पूसा मोती। पूसा मोती काफी फेमस वैरायटी है बाजरा की, और ज्यादा दिमाग मत लगाना बहुत सारी वैरायटीज को पढ़ने पर, क्योंकि बाजरा की वैरायटी में ज्यादा से ज्यादा पहला हाइब्रिड नाम पूछ सकता है, और बहुत मन किया तो पूसा मोती को पूछ देंगे। नेक्स्ट सोरघम। सोरघम जिसको ज्वार भी बोलते हैं, क्योंकि कुछ बच्चों को नहीं पता होता इसलिए मैंने लिखा दिया इस चीज को। Sorghum is also a C four plant. इसकी पहली हाइब्रिड वैरायटी का नाम था C S H one, C S H one. Inflorescence of sorghum panicle या हेड कहलाता है, ध्यान रखोगे।
इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट खरपतवार है स्ट्राइगा। स्ट्राइगा जो कि पार्शियल रूट पैरासाइट होता है। स्ट्राइगा का अटैक सोरगम के अलावा बाजरा में भी होता है, लेकिन अगर बाजरा और सोरगम दोनों रहे और पूछे मोस्ट इंपॉर्टेंट किसका है, तो उस केस में आंसर सोरगम ही जाएगा। आगे, जैसा कि आप जानते हो कि सोरगम को भी एज फॉडर पर्पस यूज किया जाता है, तो ध्यान रखना when used as fodder purpose एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिस पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है अगर आप सोरगम को फॉडर पर्पस में यूज कर रहे हैं, बिकॉज जब सोरगम 30 से 40 दिनों का होता है तो इसके लीव्स में, इसकी पत्तियों में एक टॉक्सिक केमिकल का फॉर्मेशन होता है जिसका नाम है एचसीएन, धुरिन या प्रूसिक एसिड। हालाँकि बेटा एक चीज और सुनना, ये एचसीएन का फॉर्मेशन कैटल्स के स्टमक में जाने के बाद बनता है, तो वो लंबी चौड़ी स्टोरी पर मत जाओ, बस याद रख लो कि जो सोरगम होता है इसका एज जब 30 से 40 दिनों के आसपास होता है ना, तो उस दौरान इसमें एक टॉक्सिक केमिकल बनता है जिसका नाम है धुरिन या प्रूसिक एसिड, जो कि कैटल्स के स्टमक में जाने के बाद एचसीएन में चेंज होता है, और फिर इसी को हम सोरगम पॉइजनिंग कहते हैं या फॉडर पॉइजनिंग कहते हैं। खैर वो लंबी चौड़ी दूसरी बात है। आप याद रख लो कि टॉक्सिक लिमिट एचसीएन का कितना है भाई, 200 पीपीएम, मतलब 200 या 200 से ज्यादा हुआ तो फिर आपने जिस भी जानवर को खिलाया होगा उस बेचारे को परेशानी होने लगेगी। So this is the toxic limit of HCN which is 200 ppm। एक बार CET में ये सवाल आया था, REO में भी पूछने के बिल्कुल चांसेस हैं। Last, HCN is more in young plants of age 30 to 40 days, जो कि मैंने बताया था। मॉर्निंग के समय पर एचसीएन का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है, ये भी याद रखना है तो रख सकते हो। तो ये था सारे के सारे CEREAL CROPS का रिवीजन। थोड़ा सा लंबा हो गया ये सेशन बिकॉज ये टॉपिक ऐसा है, आपको कुछ समझ नहीं आए तो इसको आप लास्ट मिनट के लिए रिवाइज करके बिल्कुल जा सकते हो। That was all for today's session. Thank you so much.